हेलो दोस्तों, मैं सुनील कुमार अपने चैनल में आपका स्वागत करता हूँ। आज मैं फिर एक नए टॉपिक पे वीडियो बनाया हूँ। इसमें है कि आप किसी भी फ़ोटो को, फ़ोटो के background को चेंज कर सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि हम लोग कुछ फ़ोटो खींचते हैं और उसका background ख़राब हो जाता है, जिसके कारण पूरा फ़ोटो ही ख़राब हो जाता है। तो आज हम लोग जानेंगे बिना किसी app की सहायता का फ़ोटो के background को कैसे चेंज करेंगे। ये देख पा रहे हो, एक ही फ़ोटो का background कई तरह से मैंने इसलिए भी डाला है कि आप देख सको कि फ़ोटो का background किस तरह चेंज हो रहा है। इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है। सबसे पहले आपको क्रोम पे आना है, क्रोम app में जाना है। ये देख पा रहे हो, क्रोम app, क्रोम app में जाना है और गूगल में आना है। गूगल में आके रिमूव बीजी टाइप करना है, R E M O V E dot B G, बस इतना ही टाइप करना है और क्लिक करना है। सर्च बार में आपको सीधे रिमूव बीजी इमेज background दिखेगा। अगर नहीं दिखा तो पहला बारकोड जो आएगा उस पर आप, पहला जो मेनू आएगा उस पर आप क्लिक करोगे। ये अपलोड मेनू का, अपलोड इमेज का ऑप्शन आ रहा है, इसमें आप क्लिक करोगे और अपने गैलरी सेक्शन में चले जाओगे। ये यहाँ से आप कोई फ़ोटो को क्लिक कर, कोई भी फ़ोटो को आप सेलेक्ट कर सकते हो या फिर कैमरा में जाके क्लिक भी कर सकते हो, यानी नया फ़ोटो भी खींच सकते हो। ये हो गया अपलोड और ये यहाँ पे background ब्लैंक आ गया। अब जो ऊपर में Edit देख रहे हो, ये इस पर क्लिक करेंगे, क्रॉस के निशान के नीचे जो Edit है इस पर हम लोग क्लिक करेंगे और लोडिंग में जाएंगे और ये बहुत सारा ऑटो ऑप्शन में आ गया। ये देख लो, ये हम पहला क्लिक कर रहे हैं, ये ब्लर किया हुआ ऑप्शन आ गया, ये दूसरा ऑप्शन, ये तीसरा, ये ये देख पा रहे हो, ये हमने दूसरा सेलेक्ट, कुछ सेलेक्ट करता हूँ फिर से। एक ही फ़ोटो का कई प्रकार का background आ रहा है। ये सारे background ब्लर किया हुआ है, आप इसको ठीक भी कर सकते हो, जैसे मैंने ठीक किया। आप ब्लर पे क्लिक करके ब्लर को ऑफ भी कर सकते हो। जैसा कि देख पा रहे हो, घर के भीतर का फ़ोटो ये बीच पे दिख रहा है, ये आकाश, ये दूसरा ऑप्शन ले रहे हैं, ये समुद्र तल के पास। आप डाउनलोड करने के लिए उस पर क्लिक करोगे, डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा और ये हो गया डाउनलोड। ये ओपन पे जाएंगे और ये हमारा गैलरी में जाके सेव हो गया है। ठीक है, इसमें आपको लगभग 100 ऑप्शन ऑटो मिलता है, बट अगर आप चाहते हो कि background में कोई दूसरा फ़ोटो डालें तो आप Edit में जाके कोई दूसरा फ़ोटो भी सिलेक्ट कर सकते हो। ये डाउनलोड हो गया, गैलरी में चला गया। इसके लिए आपको किसी भी app की सहायता नहीं लेनी पड़ती है, आपको सिर्फ रिमूव बीजी में जाना है और क्लिक कर वहाँ से फ़ोटो सेलेक्ट करना है। ये एक बार फिर से करके दिखा रहे हैं। ये हमने एक फ़ोटो सेलेक्ट किया, हो गया सेलेक्ट, लोडिंग हुआ और ऑटो background change हो गया। ये फिर से गैलरी में आ गए हैं। कोई भी आप फ़ोटो सेलेक्ट कर सकते हो। इसके लिए फ़ोटो किसी भी फॉर्मेट में हो ये Edit कर देगा। अगर बड़ा फाइल भी है तो Edit कर देगा ये। ऐसा नहीं कि वन एम बी का नहीं हो रहा है या फिर टू एम बी का नहीं हो रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये डाउनलोड ऑप्शन में गए और डाउनलोड हो गया। और ये पिक्चर की क्वालिटी को भी ठीक करता है, ऐसा नहीं कि आपका पिक्चर का क्वालिटी ख़राब होगा, ये पिक्चर की क्वालिटी को सेम रखता है। इसका प्रीमियम वर्जन भी है जिसे आप मंथली पेमेंट करके ले सकते हो, बट ये फ्री वर्जन में ही काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देता है। आपको प्रीमियम वर्जन लेने की भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी। ये देख पा रहे हो, आप कोई सा भी फ़ोटो सेलेक्ट करो, background ऑटोमेटिक आ जाएगा। जैसे ये देख रहे हो, ये फ़ोटो ब्रिज के सामने आ रहा है अब, यानी आप घर बैठे दुनिया की सैर कर सकते हो। ये देखो पहाड़ी के पास ये फ़ोटो दिख रहा है। बहुत ही शानदार ऑप्शन है ये, बहुत कम लोगों को पता है, तो मैंने सोचा कि क्यों ना इस पे वीडियो बना दिया जाए।
ये फिर मैंने डाउनलोड का ऑप्शन दिया, ये और ये डाउनलोड हो गया। काफ़ी फास्ट काम करता है, ना किसी app की आवश्यकता है, कुछ भी नहीं है। आप यहाँ से शेयर भी कर सकते हो सीधे। ये देख लो, background का ऑप्शन जितने भी आ रहे हैं किसी पे भी आप क्लिक करो, दो तीन सेकंड में background ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगा। इस इससे सबसे अच्छा बात ये होता है कि हमें किसी भी app को डाउनलोड नहीं कर, करना पड़ता है, क्योंकि आज के डेट में कोई भी background या फिर रिमूव बीजी जैसे जो भी app हैं वो काफ़ी हैवी वेट में है, यानी पचास एम बी सौ एम बी के रेट में है, जिससे कि आपका मोबाइल भी स्लो होता है। ये बिना किसी app की सहायता से आप कर रहे हो। आप इसको ट्राई करो दोस्तों, बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन है। और हमारे चैनल को अब तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो आप ज़रूर सब्सक्राइब करो, लाइक करो, दोस्तों में शेयर करो। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।